चार दिन पाँच मैच, आईपियल में दो प्लेओफ टीमों का इंतिजार, जानिए क्या होगा, धोनी कोहली का हाल। आईपियल के सत्रवे सीजन में दो टीमें कॉलकोता नाइट राइडर्स और राजस्तान रॉयल्स प्लेओफ में एंट्री कर चुकी, बाकी दो जैंगों के लिए पाँच टीमों के बीच चक्तर है, यह दोनों टीमें अगले चार दिन में होने वाले पाँच मुकाबलों से दिल्ली और लखनो की उमीद अभी बरकरार है, आईपियल के सत्रवे सीजन में अब गुरुप स्टेज के पाँच मुकाबले ही बच्चे हैं, आखरी मैच 19 मई को खेला जाएगा, इस तरह से चार दिन में होने वाले इन पाँच मुकाबलों के बाद ही पाँच टीमों की क पहुचने की संभावना सबसे जादा है, जबकि दिल्ली और लखनो की उमीद ना के बराबर है, इसकी सबसे बड़ी वजह इन दोनों टीमों का खराब नेट रन रेट है, दिल्ली ने अपने सभी 14 मैच खेल ली है और उसके 14 आंख है, जबकि नेट रन रेट माइनस में है दूसरी और लखनो की 13 मैच में 12 आंख है, जबकि वो आखरी मैच जीप भी लेती है, तब भी 14 आंख होंगे, जबकि उसका नेट रन रेट भी माइनस में है, लखनो का आखरी मुकाबला मुंबई इंडियन से 17 मैई को होगा अब बात करते हैं चैन्नाई, बैंगलूरू और हैदराबाद की, महंदर सिंग धोनी की टीम चैन्नाई और विराट कोहली की टीम, बैंगलूरू को अपना आखरी मकाबला एक दूसरे के खिलाफ ही खेलना है, यह मैच 18 मैई को RCB के घरेलू मैदान बैंगलूरू के M. चिन मकाबले हार जाएं। दूसरा समीकन यह है कि यदि चन्नाई टीम इस मकाबले में RCB को हराती है, तो कोहली की यह बैंगलूरू टीम पूरी तरह से बाहर हो जाएगी, जबकि चन्नाई प्ले ओप में एंट्री कर लेगी। इस नतीजी के बाद दिल्ली और लखनों की आबर 14 हो जाएंगे। ऐसे में नेट रन रेट के आधार पर फिर इन तीमों में से कोल एक टीम प्लेओफ में एंट्री करेगी। इसके लिए लखनों को अपना आखरी मैच मुंबई से जीतना होगा। आपको क्या लगता है इन टीमों में से कौन सी दो टीमें प्लेओफ क हिस्सा होगी। हमें कॉमेंट कर शरूर बताएं।